Hello students, welcome to Mind Nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग हॉस्पिटल एंड clinical pharmacy का next lecture, lecture number, sorry chapter number 11, है ना। एक ही लेक्चर में पूरा कवर हो जाएगा। ये छोटा चैप्टर है, ठीक है, बहुत बड़ा चैप्टर नहीं है। pharmacovigilance ये टर्म सुन चुके हो तुम लोग, जानते भी हो। pharmacovigilance, विजिलेंस मतलब क्या होता है? विजिलेंस मतलब, विजिलेंस मतलब निगरानी करना, किसी की देखरेख, कोई चीज ठीक है या नहीं है। और फार्माको दवाइयों, हम लोग दवाइयों की निगरानी के बारे में सीखेंगे। क्यों करनी है हमको दवाइयों की निगरानी, क्यों हमें दवाइयों के बारे में उनको देख के रखना है कि कहीं कोई दवाई गड़बड़ तो नहीं है, क्या हो जाता है ऐसा, ठीक है। तो डेफिनेशन, एम, स्कोप इसके बारे में जानेंगे और ओवरव्यू ऑफ pharmacovigilance स्टार्ट करें। ओके, तो बात करें pharmacovigilance also known as drug safety. हम लोग इसको ना ड्रग सेफ्टी के नाम से भी जानते हैं। तो एक तरफ हम बोल रहे हैं दवाइयों की निगरानी रखनी है, दवाइयों की निगरानी क्यों रखनी है? ताकि ड्रग सेफ रहे। ड्रग सेफ रहे, कैसे सेफ रहे? यहाँ सिंपल सा मतलब एक ही है कि दवाइयों की वजह से जो नुकसान हो जाते हैं, जो रिएक्शंस वगैरह हो जाती हैं, वो कंट्रोल में रखना चाहते हैं हम लोग, वो चाहते हैं कि ना हो। उसके लिए pharmacovigilance एक अलग से डिपार्टमेंट बना दिया गया है। तो फार्माकॉन ग्रीक का मत, ग्रीक वर्ड है एक, जिसका मतलब होता है मेडिसिनल सब्सटेंस, और विजिलिया या कई जगह लिखा हुआ देखोगे विजिलियर, जिसका मतलब होता है टू कीप वॉच, नजर रखना, दवाइयों के ऊपर नजर रखना कि दवाई जो मार्केट में है या जो खा रहे हैं वो नुकसान तो नहीं कर रही है, that's it, ठीक है ना। तो डेफिनेशन की बात करें, the science and activities related to the detection, हमारी साइंस और ऐसी एक्टिविटीज जिसका रिलेशन है डिटेक्शन, डिटेक्ट करना, असेसमेंट जांचना, अंडरस्टैंडिंग समझना, प्रिवेंशन रोकना, किसको, एडवर्स इफेक्ट और any other drug related problem. Detect करना, असेस करना, अंडरस्टैंड करना और प्रिवेंट करना एडवर्स इफेक्ट और any other drug related problem. दवाई से होती हुई कोई भी प्रॉब्लम जो हो रही है उसको हम रोकना चाहते हैं। एम की बात करें, क्यों pharmacovigilance का आखिर एम क्या है, तो इसका जो एम है वो है to improve patient care, patient की केयर, पेशेंट की safety in relation to the use of medicine. दवाइयों के मद्देनजर, दवाइयों को देखते हुए पेशेंट की केयर अच्छी हो और पेशेंट की सेफ्टी बनी रहे। केयर अच्छी होने का मतलब है जो दवाई खा रहा है उससे उसका इलाज प्रॉपर हो जाए, पेशेंट ठीक हो जाए। सेफ्टी, उसको किसी तरह का कोई नुकसान ना हो दवाइयों से, ठीक है। एंड एक तो ये हो गया, ठीक है, टू इंप्रूव, ये इंप्रूव करना, and all medicinal and paramedical interventions, ठीक है ना, जितने भी मेडिकल पैरामेडिकल इंटरवेंशन हस्तक्षेप है, ठीक है, दवाइयों को लेकर के, उनको हम लोग इंप्रूव करना चाहते हैं।
To improve public health and safety in relation to use of medicine, एक ही तरह से बात आ गई, ऊपर पेशेंट बोल दिया, अब हमने यहाँ पर एक ब्रॉड टर्म ले लिया पब्लिक हेल्थ, पूरी पब्लिक की हेल्थ की बात हो रही है, उसकी हेल्थ और सेफ्टी की बात हो रही है दवाइयों को लेकर के, क्योंकि कोई, कोई उनको कोई नुकसान ना हो, क्योंकि हम लोग बहुत सी दवाएँ ओटीसी ओवर द काउंटर भी यूज कर लेते हैं। To contribute to the assessment of benefit, ठीक है, इसका एक और एम क्या है, हम कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं जांचने में बेनिफिट, हार्म, इफेक्टिवनेस, क्या फायदे हैं, क्या नुकसान है, कितना असर करेगी, क्या रिस्क है मेडिसिन का, इनकरेजिंग देयर सेफ, ठीक है, उसका सेफ इस्तेमाल को इनकरेज करना, बढ़ावा देना, रैशनल, उसके रैशनल यूज को बढ़ावा देना, इरेशनल तरीका रैशनल इरेशनल तरीका से समझ में आता होगा, and more effective including cost effective use, और हम चाहते हैं कि वो कॉस्ट इफेक्टिवली इस्तेमाल हो, यानी कि मिनिमम दामों पर मिल जाए। तो ये सारे टर्म्स कहीं ना कहीं पुराने पढ़ चुके हैं हम लोग, तो एम लिखना बड़ा आसान हो जाएगा। To promote understanding, education and clinical training in pharmacovigilance, ठीक है, pharmacovigilance डिपार्टमेंट के अंदर अंडरस्टैंडिंग, एजुकेशन और ट्रेनिंग के पर्पज से भी हम, ये भी इसका एम है, ठीक है, and effective communication to health professional and public, और साथ साथ में हम चाहते हैं कि इफेक्टिव कम्युनिकेशन हो हेल्थ प्रोफेशनल और पब्लिक के बीच में रिगार्डिंग दवाइयों को लेकर के। To promote rational and safe use of medicine, ठीक है ना, रैशनल और सेफ यूज समझते ही हो अब, ठीक है। तो ये इसका एम है। एम देखा जाए तो नॉर्मल है, ओवरऑल एम को एक मोटा सा देखा जाए तो दवाइयाँ सेफ रहो हर किसी के लिए, बस एक मोटा सा देखा जाए, है ना, दवाइयाँ सेफ रहे, किसी को नुकसान ना करें। क्लियर? गोल, अब एम गोल कहीं ना कहीं मिलते जुलते होते हैं, तो देखा जाए तो अल्टीमेट गोल क्या है इसका, रैशनल एंड सेफ यूज, इसका गोल देखा जाए तो कहीं ना कहीं ये आ गया। Assessment and communication of the risk and benefits of drug on the market, कहीं ना कहीं सेम ही चीज हो जाती है, ठीक है। एजुकेटेड एंड इन्फॉर्मिंग पेशेंट, ठीक है, तो गोल और एम सेम ही होता है, बच्चा कई बार कंफ्यूज रहता है, ऑलमोस्ट सेम रहता है, तो हमारा जो कोर्स में मेंशन है वो एम मेंशन है, ठीक है, तो तुम लोग एम याद करोगे वो ऑलमोस्ट सेम ही रहता है। गोल आएगा तब भी एम लिख दो, एम आएगा तब भी गोल लिख दो, ठीक है। Why do we need pharmacovigilance, हमको pharmacovigilance क्यों चाहिए, क्यों हमें दवाइयों की निगरानी करनी है, कोई बताएगा? यस, है ना, दवाइयां रिएक्ट कर जाती है, कुछ ऐसा आंसर तुम लोगों को दे रहे होगे। बात सुन, सुन लिया मैंने, कुछ बच्चों ने कहा, ठीक है, कान है मेरे, सुन लेता हूं मैं। आगे आते हैं, ठीक है, बच्चे कह रहे हैं हाँ सर दवाइयां रिएक्ट कर जाती है इसलिए हमें उसका देख रेख करनी। नहीं, दवाइयां रिएक्ट करती वो तो एक रीजन है ही, समझो बात को। पहला है ह्यूमैनिटेरियन कंसर्न, एक, अ, मानवता है ना, ह्यूमैनिटेरियन, ह्यूमंस को लेकर के चिंता का विषय है। क्यों होता क्या है, animal toxicology is often not good predictor for human effect. हम लोग जो टेस्टिंग करते हैं दवाइयों की वो एनिमल्स के ऊपर करते हैं, और एनिमल्स के ऊपर कई बार जो उसकी टॉक्सिकोलॉजी मतलब जो साइड इफेक्ट्स आते हैं वो कई बार ह्यूमंस के ऊपर नहीं आते हैं या अलग तरीके के आते हैं जो एनिमल्स में नहीं आते हैं। तो एनिमल्स के ऊपर किया गया टेस्टिंग या टॉक्सिकोलॉजी है ना, एनिमल्स के ऊपर जो टॉक्सिकोलॉजी आ रही है या नहीं दिखा रही है वो हो सकता है ह्यूमंस के ऊपर दिखा दे। Evidence of safety from clinical trials is insufficient due to some limitation. हम लोग क्लिनिकल ट्रायल्स में जो सबूत जुटाते हैं उसकी सेफ्टी के, वो इनसफिशिएंट होते हैं, पर्याप्त नहीं होते। कैसे? फार्माकोलॉजी में मैंने तुम लोगों को दिखाया था, क्लिनिकल ट्रायल का पूरा प्रोसेस होता है। कितने लोग, हजार दो हजार लोग तो होते हैं वॉलंटियर जिनके ऊपर हम लोग टेस्ट करते हैं चीजों को। तो लिमिटेशंस क्या है? फेज नंबर वन से थ्री अगर तुम्हें याद हो क्लिनिकल ट्रायल का जो मैंने बताया था फार्माकोलॉजी में, लिमिटेड साइज, साइज बहुत छोटा सा, हजार दो हजार लोगों के ऊपर टेस्ट करके ये बात तुम कैसे कह सकते हो? ऑल ओवर वर्ल्ड नस्लें अलग अलग हैं, चाइनीज का जीन्स थोड़े से अलग हैं, अमेरिकन के जीन्स थोड़े अलग हैं, इंडियंस के जीन्स थोड़े से अलग हैं, तो दवाइयों का इफेक्ट भी थोड़ा सा अलग आ सकता है। Narrow population, age, sex and specific, हम लोग जो पॉपुलेशन इसको टेस्ट करते हैं बहुत थोड़ी सी होती है। प्लस किस एज के कर रहे हैं हम लोग, मान लो हम लोगों ने पच्चीस से पैंतीस साल के ले लिए और वही दवा अगर हम बूढ़ों पे इस्तेमाल करें तो दिक्कत है। सेक्स, मान लो हम लोग मेल के ऊपर टेस्ट किया, फीमेल को नहीं किया टेस्ट, तो दिक्कतें हैं यहाँ पर। Narrow indication, only specific disease, ठीक है ना। इंडिकेशन मतलब कहाँ पे इस्तेमाल होना है, हम लोग किस डिजीज के लिए बना रहे हैं, लेकिन हो सकता है वो उसके लिए ही हम लोग उसे टेस्ट कर रहे हैं, पता नहीं वो आगे किन किन डिजीज में काम आ जाए या नुकसान कर जाए। और शॉर्ट ड्यूरेशन है ना, कितना छह सात साल के लिए तो हम लोग ट्रायल करते हैं, उसके बाद खत्म। इसी यही वजह होती है कि हमको उसके बाद आफ्टर मार्केटिंग भी नजर रखनी पड़ती है। तो ये सब क्या है, चिंता का विषय है, ह्यूमैनिटेरियन कंसर्न है कि इंसानों को नुकसान नहीं होना चाहिए, जिसकी वजह से ये कुछ क्या है चीजें हैं कि हमको pharmacovigilance की जरूरत पड़ती है। बात समझ में आ रही है ना? दूसरा जो है, क्यों हमें जरूरत है इसकी, सेफ यूज ऑफ मेडिसिन, ठीक है। Medicine are suppose to save life, medicine माना जाता है कि दवाइयों से जान बचेगी, है ना। But dying from a disease is sometimes unavoidable, बीमारी से मरना हम रोक नहीं सकते हैं, लेकिन dying from a medicine is unacceptable. दवाई खा के रिएक्शन होके मर गया इंसान, ये बर्दाश्त नहीं है, दिस इज अनएक्सेप्टेबल। तो सेफ यूज ऑफ मेडिसिन हो जाता है, गलतियों से हो जाता है कई बार, है ना, हम लोग पढ़ चुके हैं इसको। It has been find that ADR, adverse drug reactions, may cause 5,700 deaths per year in UK. ठीक है भाई, वहां पे सर्वे वगैरह होता रहता है प्रॉपर, इसलिए हमारे पास यूएस यूके का डाटा रहता है, इंडिया में इसका डाटा अवेलेबल नहीं रहता जल्दी, ठीक है, होता है तो उस लेवल का नहीं होता है। तो एडवर्स ड्रग रिएक्शन से मतलब डॉक्टर दवाई दे रहे हैं ठीक करने के लिए, लेकिन रिएक्शंस हो गई है और लोगों की मौत हो रही है। Adverse drug reaction were fourth to sixth commonest cause of death in US in 1994। उन्नीस सौ चौरानवे में लोगों के मरने का कम से कम चौथा या छठा सबसे बड़ा कारण था एडवर्स ड्रग रिएक्शंस। यही वजह है कि हमको pharmacovigilance चाहिए। बात समझ में आ रही है? ठीक है। फिर क्या है, एडीआरस आर एक्सपेंसिव और एडवर्स ड्रग रिएक्शन एक्सपेंसिव होते हैं। कैसे? Sixty five, six point five percent of admissions are due to ADR. जो लोग एडमिट हो रहे हैं, जिनको कोई दिक्कत आ गई है एडवर्स ड्रग रिएक्शन की वजह से, वो लगभग 6.5% का आबादी का है, ठीक है। अब वो लोग उसके ऊपर खर्चा करेंगे अपने आप को ठीक करने के लिए। Cost of 446 pound million per annum in US, 446 million pound, बहुत बड़ा खर्चा है ये। अच्छा, खर्चा किसके जेब से जा रहा है? पब्लिक की जेब पे जा रहा है। तो ये बहुत बड़ा कॉस्ट है ना, तो एक्सपेंसिव होते हैं इनका treatment. Promoting rational use of medicine, हम चाहते हैं कि rational use of medicine promote हो। इंश्योरिंग पब्लिक कॉन्फिडेंस, पब्लिक का कॉन्फिडेंस बढ़े, है, मतलब अपने आप को इलाज कराने में ऐसा ना हो कि आदमी सोचा इलाज कराने जाएंगे कहीं कुछ हो ना जाए। To protect patient from unnecessary harm, patient को बचाना है कोई बेकार बेवजह का नुकसान ना हो जाए। Ethical concern, to know of something that is harmful to another person who does not know and not telling is unethical. ठीक है, ethical concern, to know something that is harmful to another person, जानते हैं कि कोई चीज हार्मफुल है दूसरे पर्सन को, हु डज नॉट नो, जो ये नहीं जानता है, and not telling is unethical. ठीक है, वो चीज उसको नुकसान कर सकती है, ये चीज अगर उसको नहीं बताई जा रही है तो ये अनएथिकल है। मतलब दवाइयां नुकसान कर सकती हैं, एक इंडिकेशन होना चाहिए, डॉक्टर को बताना चाहिए कि हाँ दवाइयां खाओगे तो ऐसी प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, ये चीज नहीं बता रहे हैं तो ये अनएथिकल हो जाता है। ठीक है, तो यही सब वजह है why, why we need pharmacovigilance. बहुत बड़ा डिपार्टमेंट है अपने आप में, ठीक है, तो इसलिए हमें इसकी जरूरत है। एडवर्स ड्रग रिएक्शन, अब यहां पर बेटा कुछ टर्म्स आती हैं, जब pharmacovigilance पढ़ते हैं तो हमारे पास कुछ टर्म्स आती हैं जो हमें समझनी है। एक टर्म आती है एडवर्स इवेंट, या कई बार सुने होंगे एडवर्स ड्रग इवेंट, इवेंट की बात हो रही है। एक होता है एडवर्स ड्रग रिएक्शन, ठीक है, ये वन मार्क्स क्वेश्चन आ सकते हैं। तो देखो इवेंट क्या होता है, इवेंट का मतलब होती है घटना, यानी कि आप दवाइयां खा रहे हैं और उस दौरान कोई घटना आपके साथ घट जाए, ठीक है। तो अब आप कहो सर कैसी घटना, देखो सिंपल सी बात समझो, दवाई खाई कोई घटना घट गई, हो सकता है दवाई रिएक्ट कर गई आपको, तो जब दवाई रिएक्ट कर जाती है तो कहीं ना कहीं वो एडवर्स ड्रग रिएक्शन में आ गया, या दवाई खाते हुए आपको कोई दूसरी बीमारी लग गई जिसका इससे कोई लेना देना नहीं था, ठीक है। मतलब ऐसा हो सकता है कि आप दवाइयां खा रहे हैं और आपके साथ कोई बुरी घटना घट जाती है, चाहे वो दवाई से रिलेटेड हो या दवाई से रिलेटेड ना हो। फॉर एग्जाम्पल, आपने दवाई खाई, आप टहलने बाहर चले गए, रोड पे गए, आपका एक्सीडेंट हो गया, आपने दवाई खाई, ये दवाई खा, खा मतलब खाते हुए एक्सीडेंट हो गया, तो ये एड-, एडवर्स इवेंट के अंदर आ जाएगा। मतलब दवाइयां मेडिसिन खाते वक्त कोई घटना घट जाए, ठीक है। और जरूरी नहीं है उस घटना का लिंक, फिर कह रहा हूं, रिपीट कर रहा हूं, जरूरी नहीं है वो जो एडवर्स इवेंट यानी कि बुरी घटना जो घटी है वो आपकी दवाइयों से लिंक हो भी सकती है और नहीं भी। तो कह रहा है एनी अनटूवर्ड मेडिकल ऑकरेंस, कोई भी अनटूवर्ड मेडिकल ऑकरेंस, कोई भी ऐसी अनटूवर्ड जो हम नहीं चाहते हैं, that may present during treatment with a pharmaceutical product but which does not necessarily have a causal relationship with its treatment. कोई भी ऐसी घटना, ठीक है, जो हम नहीं चाहते हैं या जो कोई घटना जो हो जाती है जो आपका ट्रीटमेंट होते वक्त हो रही है, बट ऐसा कोई जरूरी नहीं है, does not necessarily have causal relationship with this treatment, उसका कोई भी कैजुअल रिलेशनशिप इस ट्रीटमेंट से है ऐसा जरूरी नहीं है, ठीक है। एडवर्स ड्रग रिएक्शन सबको पता है। एनी नॉक्सियस, नॉक्सियस मतलब बेचैन, चिंताजनक, which suspected to be due to a drug, कोई दवा खा रहे हो उसकी वजह से जब कोई चीज होती है, occur at a doses normally used in man, मतलब नॉर्मली एक ऐसी डोज है जो हम ठीक करने के लिए लोगों को देते हैं और लोग ठीक भी हो जाते हैं, लेकिन लाखों में किसी एक को जाकर के वो दिक्कत दे गई, ठीक है ना, ठीक है ना। Doses normally used in man, जो डोज नॉर्मल दी जाती है, रिक्वायर्ड ट्रीटमेंट और डिक्रीज इन डोज और indicate caution in future use of the same drug, ठीक है। तो यहां पर कह रहा है कोई भी ऐसा घटना ड्रग की वजह से हो जाए जो नॉर्मली एक डोज मान लो दो सौ एमजी की टैबलेट किसी को दी जाती है, ठीक है, सबको दी जाती थी, सब ठीक हो जाते, लेकिन किसी एक को दिक्कत हो गई, तो वहां पर हमें ट्रीटमेंट की जरूरत है या डिक्रीज इन डोज या डोज घटाने की जरूरत है, या indicate caution in future use of the same drug, या उसको ये बताने की जरूरत है भैया सेम दवा फ्यूचर में ना लें, कोई दूसरी लें, ठीक है, बात समझ में आ रही है। तो ये हो गया adverse drug reaction. Serious adverse event and adverse serious, serious मतलब यहां पे मौत ही हो जाएगी। And adverse reaction that results in death, जहां पर सीधी मौत हो जाए, ऐसी कोई घटना घट जाए, ठीक है, is life threatening या मौत के ऊपर बात आ जाए, रिक्वायर हॉस्पिटलाइजेशन या किसी को एडमिट करना पड़ जाए, प्रोलंगेशन ऑफ एग्जिस्टिंग हॉस्पिटलाइजेशन या प्रोलॉन्ग हो जाए, आप एडमिट थे और कुछ दवा रिएक्शन ऐसी कर गई कि अब आपको और लंबे समय तक एडमिट रहना पड़ेगा, रिजल्ट्स इन परसिस्टेंट और सिग्निफिकेंट डिसेबिलिटी, या कुछ ऐसा हो जाए कि आप परमानेंटली डिसेबल हो जाए, हाथ पैर कुछ खराब हो जाए आपके, इनकैपेसिटी और इज अ बर्थ डिफेक्ट, या बर्थ के साथ कोई डिफेक्ट हो जाए, तो इसको हम कहते हैं सीरियस एडवर्स इवेंट, दवाई की वजह से जब ऐसा हो रहा है। दस, तो हम लोग देख सकते हैं बेटा, ये एक क्वेश्चन तुम्हारा आ सकता है, all adverse drug reactions are adverse drug event, यानी कि अगर मैं बात करूं तो जितना भी एक बड़े से गोला ले लें, इसके अंदर जितनी घटनाएं घट रही हैं ये सब किसको दिशा रही हैं, एडवर्स ड्रग इवेंट या एडवर्स इवेंट, ठीक है ना। और ऑल एडवर्स ड्रग रिएक्शन, जितनी एडवर्स इवेंट के अंदर ही एडवर्स ड्रग रिएक्शंस भी आएंगे, और कुछ घटनाएं ऐसी होंगी जो uh, दवा की वजह से नहीं हो रही है लेकिन घटनाएं घटी हैं तो वो इसके अंदर आती है, यानी कि एडवर्स इवेंट एक बड़ा है, उसी के अंदर एडवर्स ड्रग रिएक्शंस आती हैं। तो all adverse drug reactions are adverse event, but all adverse events are not adverse drug reaction, ठीक है ना। ये एक क्वेश्चन तुम्हारा वन मार्क्स के लिए आ सकता है। बात क्लियर हो गई, ठीक है। अब हम बात करें classification of adverse drug reaction. Reactions के भी क्लासिफाई कर दिया गया है, तो देखें क्या क्या है, टाइप ए, बी, सी और डी। बड़ा इजी है। ऑगमेंटेड, ऑगमेंटेड मतलब कोई चीज बढ़ गई है, तो on target, too much of good thing, predictable, ये प्रेडिक्टेबल होता है कि हाँ ऐसा हो सकता है, और टारगेट साइट के ऊपर हुआ और उसका रिस्पॉन्स हम कह सकते हैं कुछ ज्यादा हो गया। नाउ बिजारे, बिजारे मतलब जो सोचा नहीं था। Idiosyncratic vary from patient to patient, और ये पेशेंट टू पेशेंट अलग अलग दिखता है, ठीक है ना, दैट इज अनप्रेडिक्टेबल, ऐसा कोई रिएक्शन होता है तो, ठीक है। Type C continuous adverse effect which arise from long term use of drug, मतलब आप दो चार दिन खाओ तो दिक्कत नहीं, लेकिन जब महीनों तीन महीने खाओ तब वो रिएक्शन अगर दिखाए एडवर्स रिएक्शन, तो वो टाइप सी में आएगा, यानी कि कंटिन्यूस क्या आएगा, ठीक है। तो कह रहा है adverse effect which arise from long term use of, long term लंबे समय से use of a drug, they may perfectly safe and effective in the short term. अगर थोड़े समय के लिए खाएगा तो कोई दिक्कत नहीं है, बट लॉन्ग समय तक अगर ड्रग का इस्तेमाल करेगा तो उसे प्रॉब्लम हो जाएगी, but can become unfavourable with the chronic use, यानी कि अगर लंबे समय तक उसका इस्तेमाल करते हो, क्रोनिक यूज यानी कि लंबे समय तक इस्तेमाल करोगे तो वो अनफेवरेबल है, वो दवा नुकसान कर जाएगी। Type D delayed adverse drug effect long after the drug is gone, दवा खा ली सब कुछ हो गया और तीन चार महीने बाद उस दवा का बॉडी के ऊपर असर हो रहा है, डिलेड, ठीक है ना। तो ऑगमेंटेड, बिजारे, बिजारे मतलब प्रेडिक्टेबल है ही नहीं कि ऐसा होगा करके, कॉन्टिन्यूस लंबे समय तक खाने की वजह से, और डिलेड दवा खाना बंद कर चुके हैं उसके बाद कोई बॉडी के ऊपर अफेक्ट आ रहा है, ठीक है। तो ये classification of adverse drug reaction आ गया। बेटा ये टर्म्स हैं जो उसके कैटेगरी के अंदर ही आती हैं, इसलिए ये मत सोचना कि ये दिया नहीं हुआ, ये इंपॉर्टेंट है, पढ़ने पड़ेंगे। स्कोप की बात करें तो ये pharmacovigilance कहां कहां हमें निगरानी रखनी है, एडवर्स ड्रग रिएक्शन में रखनी है, मेडिकेशन एरर जब होता है तब निगरानी करनी है, इन हर्बल मेडिसिन जो हर्बल मेडिसिन दी जाती है वहां पे कोई दिक्कत हो जाए तो निगरानी रखनी है, काउंटरफीट नकली दवाइयां हैं उसकी वजह से कोई दिक्कत आ रही है तो निगरानी रखनी है, एब्यूज एंड मिसयूज मतलब कि हम लोग ड्रग का यूज अब्यूज करते हैं ना, मतलब ओवरडोज खा रहे हैं या नशे के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, लैक ऑफ एफिकेसी दवा जो है वो असर ही नहीं कर रही बॉडी के ऊपर, इंटरेक्शन ऑफ मेडिकेशन दो दवाइयां आपस में इंटरेक्ट कर रही हैं, ब्लड बैंक, ब्लड बैंक में क्या होता है कई बार किसी को बीमारी होती है, ब्लड है मतलब बीमारी अभी नहीं है और ब्लड ले लिया गया उसको दूसरे में चढ़ाया तो उसको बीमारी हो गई है, या दवाई किसी के ब्लड में थी वो किसी और के ब्लड में जा रही है या बॉडी में जा रही है, है ना, मेरे को मैंने दवाई खाई और मैंने कल जाके ब्लड डोनेट कर दिया, उसमें कुछ दवाइयों के अंश थे, तो इस टाइप से चीजें होती है। और इम्यूनाइजेशन एंड वैक्सीनेशन, तो इम्यूनाइजेशन और वैक्सीनेशन तो पता ही है उसके साइड इफेक्ट क्या होंगे, ठीक है। इम्यूनाइजेशन एंड वैक्सीनेशन जो रहता है हमारे पास, बात समझ में आ रही है, क्लियर है। तो यहां से अब क्या है स्कोप तुम्हारे पास एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ है ना, एक एक लाइन इसके बारे में लिख सकते हो। तो जहां जहां दवाइयों का इस्तेमाल है और जहां जहां दवाइयों से होने वाले रिएक्शंस की संभावना है वहां हर जगह स्कोप है। स्कोप है ना, मतलब कहां कहां वो चीज अप्लाई हो सकती है, कौन, pharmacovigilance, वही हो जाएगा क्या scope. Now overview of pharmacovigilance, ये जो बेटा सेकंड टॉपिक है ना ओवरव्यू, ये बच्चों को बड़ा परेशान किया हुआ है।
कि सर ओवरव्यू में पढ़े क्या, कहीं कुछ दिया हुआ है, कहीं कुछ दिया हुआ है, इसमें क्या पढ़ना है, इसमें क्या पढ़ना है ओवरव्यू में, ये अपने आप में एक बड़ा टॉपिक है। तो फिलहाल दो तीन चीजें आती हैं, ठीक है, दो तीन चीजें आती हैं फार्म ओवरव्यू, यानी कि pharmacovigilance की अगर हम और डिटेल में बात करें तो दो तीन चीजें आती हैं। एक आएगी हमारे पास हिस्ट्री, history of pharmacovigilance, हम इसको पढ़ लेंगे थोड़ा सा, इसका ओवरव्यू ले लेंगे। फिर pharmacovigilance in india, इंडिया में pharmacovigilance कैसे कैसे क्या क्या आया और कहां कहां पर कैसे कैसे उसके रोल्स हैं, तो वो थोड़ा सा देख लेंगे। और तीसरा पॉइंट देख लेंगे, यानी कि पहला पॉइंट, दूसरा पॉइंट इंडिया में देखेंगे और तीसरा पॉइंट देख लेंगे हम लोग कि pharmacovigilance के प्रोसेस कैसे काम करती है, कैसे केस की रिपोर्टिंग होती है और कैसे क्या होता है। तो तीन चीजें, इससे ज्यादा कुछ हो नहीं सकता ओवरव्यू के अंदर। तो हम यहाँ पे हिस्ट्री और history in India and pharmacovigilance process, ये तीनों चीजें कवर करेंगे, क्योंकि ओवरव्यू लिख के छोड़ दिया है सिलेबस में, उसमें नहीं पता कि हमसे क्या पूछेगा। क्लियर है बातें? स्टार्ट करें। तो history of pharmacovigilance की आखिरकार कहां से शुरुआत होती है pharmacovigilance की इस दुनिया में, इस वर्ल्ड में, ठीक है ना, कि दवाइयों की शुरुआत जाहिर सी बात है पहले दवाइयां आगे होंगी, pharmacovigilance बाद में आया होगा। क्यों? क्योंकि दवाइयों के रिएक्शंस की वजह से, दवाइयों का मनमाने तरीके से इस्तेमाल को रोकने के लिए pharmacovigilance आया, ठीक है। तो हिस्ट्री की बात करें तो मेरे ख्याल से तुम लोगों ने देखा होगा या देखा नहीं होगा, सुना होगा मेरे ख्याल से, ठीक है, कि इसकी हिस्ट्री में दो बड़ी घटनाएं घटी थी, पढ़ी हैं। एक थी थैलिडोमाइड ट्रेजेडी और दूसरी थी सल्फानिलमाइड ट्रेजेडी। तो क्या है, आओ देखते हैं। तो major historical event led to pharmacovigilance, जिसकी वजह से pharmacovigilance को आना पड़ा। तो पहला है इन 1922, ठीक है, 1922 में क्या हुआ था, there was a inquiry into the jaundice associated with the use of salvarsan, ठीक है ना, यानी कि an organic arsenical used in the treatment of syphilis. Syphilis जो कि हमारी एक एसटीडी है, उसको ठीक करने के लिए सल्वर्सन नाम का, ठीक है, सल्वर्सन नाम का कंपाउंड इस्तेमाल हो रहा था, जो कि इसके अंदर आर्सेनिक हुआ करती थी, जिसकी वजह से लोगों में जॉन्डिस हो रही थी, ठीक है। ये तो खैर इतना खास नहीं था। अब आते हैं thalidomide tragedy. Thalidomide was a widely used drug in the late 1950 and early 1960 for the treatment of nausea in pregnant women. देखो बेटा, कहानी यहीं बिगड़ गई आगे सारी। प्रेग्नेंट वुमेन नॉइजिया जी मिसलाता है प्रेग्नेंट लेडीज का, तो उसमें ना दवाइयां दी जाती हैं, तो ये दवाई दी जाने लगी थैलिडोमाइड। इसकी भी कहानी अलग है, असल में इसका इस्तेमाल कुछ और था, लेकिन एक डॉक्टर थे, उन्होंने ऑफ the क्या कहते हैं ना उसे, मतलब जो उसका यूज था वो यूज ना होता हुआ दूसरे तरीके से इसका इस्तेमाल किया और काफी अच्छा रिस्पॉन्स था फीमेल्स जो प्रेग्नेंट थी उनकी नॉइजिया को रोकने के लिए, यानी कि जी मिचलाता था उसको रोकने के लिए, ठीक है। It became apparent in 1960 that thalidomide treatment resulted in severe birth defect in thousands of children, ठीक है ना, बहुत सारे बच्चों में डिफेक्ट पाए गए। और डिफेक्ट क्या थे उसमें, उनके जो हाथ पैर थे, हाथ पैर नहीं हो रहे हैं, लूल लंगड़े, लूल लंगड़े नहीं कहेंगे, उनके हाथ पैर गायब हो जाते थे या अजीब से हाथ पैर हो जाते थे। तो बर्थ डिफेक्ट्स आ रहे थे बच्चों के अंदर, ठीक है ना। अब बच्चे ही जब अपंग पैदा होंगे तो सीरियस केस हो गया अब ये, ठीक है। तो इसका कहानी और लंबी चौड़ी, हम ज्यादा बात नहीं करेंगे, फिलहाल सिर्फ ये याद रखेंगे थैलिडोमाइड ट्रेजेडी 1960 की कहानी है। Then सल्फानिलमाइड ट्रेजेडी, सल्फानिलमाइड क्या था एक्चुअली, हमारा एंटीबायोटिक है, ठीक है। तो इसमें होता क्या था, नॉर्मल जब तक इस्तेमाल हो रहा था इसका तब तक तो ठीक था, लेकिन इसकी डिमांड हुई कि भैया हमें सिरप फॉर्म में दो, सॉल्यूशन फॉर्म में। तो कंपनी वालों ने क्या किया, elixir sulphonamide using diethyl glycol, उसके अंदर डिजोल्व हो जाता था ये, तो डाईइथाइलिन ग्लाइकोल के अंदर डिजोल्व करके उन्होंने उसका एलिक्सिर बना दिया, एक तरह सॉल्यूशन बना दिया एज द सॉल्वेंट और एक्सिपिएंट, ठीक है ना, डाईइथाइल ग्लाइकोल को। Was an improperly prepared sulfonamide, sulfonamide antibiotic that caused mass poisoning. अब सल्फोनामाइड इसके अंदर जा करके जब ये बना सॉल्वेंट हमारा तैयार हो गया, मतलब सॉल्यूशन, तो इसने आगे जा करके क्या कर दिया, पॉइजनिंग कर दी, जिसके अंदर काफी लोगों की मौत हो गई थी, ठीक है। यूनाइटेड स्टेट्स के अंदर 1937 की बात है, ये घटना पहले की है, ठीक है। It is believed that to have killed more than 100 people, जिन लोगों ने पिया वो मर, मर गए। The public outcry caused by this incident, outcry मतलब जो गुस्सा, गुस्सा फूटा है पब्लिक का, जो एक वो आ गया, उनका तो गुस्सा आ गया, उसकी वजह से, इस घटना की वजह से, and the other similar disaster, और इसी तरह की कुछ और घटनाएं घटी हैं, led to the passing of the 1938 Federal Food Drug and Cosmetic Act, ठीक है। इसी की वजह से 1938 में Federal Food Drug and Cosmetic Act pass होता है हमारा, ठीक है, which significantly increase the Food and Drug Administration power to regulate the drug, जिसने क्या किया, उसकी फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन की पावर को थोड़ा सा इंक्रीज किया। अब यहाँ पे मैंने कुछ लिस्ट दी है कि कौन-कौन सी दवाई आई थी, ठीक है, और क्या-क्या दिक्कतें हुई थी। सल्फाना, सल्फानल अमाइड जो 1937 में हट गया था, लीवर डैमेज कर रहा था, ठीक है, इसका आउटकम ये है। तो फिलहाल यहाँ पे कुछ दवाइयां दी है, थैलिडोमाइड 1961 में हटा दिया गया, कॉन्जेनिटल मालफॉर्मेशन, कॉन्जेनिटल मतलब पैदाइशी मालफॉर्मेशन, इसको विड्रॉ कर लिया गया, ठीक है ना। यहाँ पे इसका सॉल्वेंट चेंज कर दिया गया था, एफडीए एस्टेब्लिश्ड, वो जो सॉल्वेंट था यहाँ पे हम लोगों ने क्या सॉल्वेंट इस्तेमाल किया था, डाइथाइलिन ग्लाइकॉल, उसको हटा दिया गया था, ठीक है। फिर क्लोरमफेनिकॉल, इसका इस्तेमाल आज भी होता है, ठीक है। ब्लड डिस्कैरियासिस यूज रेस्ट्रिक्टेड, इसका यूज रेस्ट्रिक्ट कर दिया गया, बहुत ज्यादा इस्तेमाल नहीं किया गया। तो इस तरह से बहुत सारी दवाई हैं जो टाइम टाइम पर आती गई हैं और बैन कर दी गई हैं या रेस्ट्रिक्ट कर दी गई हैं, ठीक है। तो उनकी एक दो लिस्ट है, तो तुमको यहाँ पर सल्फानिलमाइड, थैलिडो, आ, थैलिडोमाइड का पता होना चाहिए, ठीक है। सोटालाल भी है, देखो अपना सोटालाल, कार्डियक एरिथमिया आती है, इसका यूज भी रेस्ट्रिक्टेड है, बहुत ज्यादा इस्तेमाल नहीं होगा। खैर ये तो हम चल रहे थे इसकी हिस्ट्री के बारे में। अब बात करते हैं ओरिजिन ऑफ pharmacovigilance. तो बात हो रही है pharmacovigilance started about 170 year ago, लगभग 170 साल पहले इसकी शुरुआत हो चुकी थी। ऑल्दो यद्यपि it was not yet named as such at that time, जैसे इसका आज नाम है pharmacovigilance, वैसे उस समय उसका नाम नहीं हुआ करता था, जांच पड़ताल होती थी। It is structured activity in the professional health field, ये एक स्ट्रक्चर्ड एक्टिविटी है, स्ट्रक्चर्ड मतलब स्टेप बाय स्टेप एक प्रोसेस से होने वाली एक्टिविटी है। विद एम्ड एट मॉनिटरिंग, जिसका एम है मॉनिटर करना the risk benefit ratio of drug, drug का रिस्क और बेनिफिट रेशियो, कितना बेनिफिट है और कितना रिस्क है, इसको मॉनिटर किया जाता है। Improving patient safety and quality of life, और साथ साथ में पेशेंट की सेफ्टी और क्वालिटी ऑफ लाइफ को भी ध्यान में रखा जाता है। क्लियर है। अर्ली ट्वेंटी की बात करें, early twenty century there were no control over the drug. हुआ ही था ये, अपने इंडिया में भी ऐसा था, पढ़ा था हम लोगों ने, है ना। फिर वो आर आर एन चोपड़ा वाली कमेटी वमेटी बनी थी, खैर वो अपने इंडिया वाली बात है। ड्रग्स के ऊपर कोई कंट्रोल नहीं था, ना ड्रग डेवलपमेंट के ऊपर कोई कंट्रोल था। And it's claim over treating disease, claim कर देते कि हाँ ये बीमारी भी ठीक हो जाएगी, वो बीमारी भी ठीक हो जाएगी। एंड अनकंट्रोल्ड मार्केटिंग और अंधाधुंध मार्केटिंग, एक दवाई खाओ ये भी ठीक वो भी ठीक सब ठीक। सेफ्टी और effectiveness of the drug were not a concern for the government. Drug का सेफ्टी और इफेक्टिवनेस कितना इफेक्टिव है गवर्नमेंट को उससे कोई भी मतलब नहीं था, ठीक है। फिर वही मौतें वगैरह हुई हैं, देखा था हम लोगों ने। इन 1883 डॉक्टर हार्वे वाइली, ठीक है ना, नाम इंपॉर्टेंट है, initiated the campaign for federal law for food and drug act, इन्होंने स्टार्ट किया था 1883 में। That was finally passed in 1906। तो कितनी लंबी लड़ाई लड़ी है, 83 में जाकर के उन्होंने शुरुआत करी और 1906 में जाकर के ये लॉ पास हो पाया जाकर के। And it establish that drug must be pure and free from any contamination, और फिर ये कह दिया गया ड्रग एकदम प्योर होना चाहिए, उसमें किसी भी टाइप का कंटेमिनेशन नहीं होना चाहिए। देखो शुरुआत हो रही है ये pharmacovigilance की। The safety of the patient and the safe use of medicine are high priority. Medicine का सेफ होना और पेशेंट की सेफ्टी को हाई प्रायोरिटी पर रखा गया, ठीक है। आज के मॉडर्न वर्ल्ड में the first practical international cooperation in drug monitoring started in 1968। पहला प्रैक्टिकल इंटरनेशनल लेवल पे जो ड्रग की मॉनिटरिंग शुरुआत हुई वो 1968 में हुई। The law was further tightened following incident such as poisoning of children by sulfanilamide, ठीक है। बाद में यही लॉ जो ऊपर वाला था वो और टाइट किया गया, ठीक है। सल्फानिलमाइड वाली जो घटना घटी है और उसके बाद क्या हुई, थैलिडोमाइड वाली जो घटना घटी है, in 1938 federal food drug and cosmetic act was implemented. फिर वो पूरी तरीके से क्या होता है, इंप्लीमेंट हो जाता है 38 में। After the sulfanilamide, uh, sulfanilamide tragedy in 1937, the Federal Food, Drug and Cosmetic Act were established in 1938. It aim was renovate the public health system. इसका एम एक ही था कि पब्लिक हेल्थ सिस्टम को रेनोवेट कर दिया जाए अच्छे से, उसको वापस से रिकवर किया जाए। आगे आते हैं, the tragedy of thalidomide that happened in 1961, ये डेट याद रखना बेटा, ये डेट इंपॉर्टेंट है, has brought to light many problem. उसकी वजह से कई सारी प्रॉब्लम हमारे जहन में आई, सामने आई, एंड क्रिटिकल इश्यू हमारे सामने आए। इन पर्टिकुलर द किस चीज को लेकर आए, रिलायबिलिटी ऑफ एनिमल टेस्ट, कि जो हम लोग एनिमल के ऊपर टेस्ट कर रहे हैं क्या वो रिलायबल है, क्या वो भरोसे के लायक है। The behaviour of the industrial company, और इंडस्ट्री कंपनी का जो बिहेवियर है कि कुछ भी बना दे रही है, बेच दे रही है, क्या वो रिलायबल है। And the importance of monitoring the drug after their marketing, और समझ में आया कि ड्रग की मॉनिटरिंग मार्केटिंग के बाद जरूरी है, ठीक है। In particular this tragedy change the system of pharmacovigilance और फाइनली, मतलब चला आ रहा था पहले से, ये जो ट्रेजेडी घटना घटी इसने पूरे pharmacovigilance सिस्टम को चेंज कर दिया, because the spontaneous reporting was adverse of adverse reactions became systematic. Spontaneous, जिसको दिक्कत हो रही है रिपोर्ट कर रहा है, मेरे को दिक्कत हो रही है, मेरे को दिक्कत हो रही है, इस तरीके से जो रिपोर्टिंग होने लगी थी, ठीक है ना, उसने बहुत बड़ा रोल प्ले किया है। And organised and regulated, spontaneous reporting of adverse drug reactions become systemic, organised and regulated. अब जो रिपोर्टिंग हो रही थी उसको सिस्टमाइज कर दिया गया था, ऑर्गेनाइज कर दिया गया था और रेगुलेटेड कर दिया गया था। अब बात करें करंट स्टेटस की, तो इस तरीके से pharmacovigilance हमारा अस्तित्व में आ रहा है। डब्ल्यू एच ओ ने फाइनली जो drug monitoring was laid in 1971, W H O ने फाइनली 1971 में ड्रग मॉनिटरिंग को लेके आया। During the twentieth World Health Assembly established National Pharmacovigilance Centre with W H O collaboration, ठीक है ना, जो उसका ट्वेंटियथ वर्ल्ड हेल्थ असेंबली हुई थी वहां पर उसने क्या कर दिया, pharmacovigilance को स्टैब्लिश कर दिया। W H O collaboration, collaboration centre for international drug monitoring is Uppsala in Sweden. Uppsala medicinal, uh, centre जो स्वे-, आ, स्वीडन में है, ये बेटा मार्क करेंगे वन मार्क्स क्वेश्चन के लिए, ठीक है, कि ये कहां पर है, उपसला स्वीडन में है। It supports and coordinate the W H O international drug monitoring programme. जितना भी ड्रग मॉनिटरिंग प्रोग्राम है एक तरह से pharmacovigilance वाला, उसको पूरा यहां से ऑपरेट करते हैं, ये ऑफिस है उसका मेन, ठीक है। तो ये अपनी छोटी मोटी हिस्ट्री हो गई। तो ओवरव्यू में जैसे मैंने कहा बेटा ओवरव्यू में क्या पढ़ें क्या ना पढ़ें, तो बड़ा ही ओवरव्यू लिख करके छोड़ दिया गया है हमारे कोर्स में। तो क्या क्या पढ़ लें हम, थोड़ा थोड़ा सब पढ़ लेंगे, ठीक है। अब बात कर लेते हैं pharmacovigilance in india. ये तो जरूरी है, तुमको पता भी होना चाहिए, है ना, तुम लोग इंडिया के फार्मासिस्ट हो तो pharmacovigilance in india तुम लोगों को पता होना चाहिए। आओ देख लें फटाफट इसके बारे में भी। Pharmacovigilance in India was initiated in 1986 with the formal adverse drug reaction monitoring system under supervision of the Drug Controller of India, ठीक है ना। जो ड्रग कंट्रोलर ऑफ इंडिया था डीसीआई, उसकी सुपरविजन में 1986, ये डेट याद रखेंगे, ठीक है, शुरुआत होती है। India join the WHO programme for international drug monitoring control by Uppsala monitoring centre UMC, याद कर लेना, स्वीडन में है जो, in 1997 but was not successful. उसने ज्वाइन तो किया 1997 में बट सक्सेसफुल नहीं रहा। लेटर बाद में the national programme of pharmacovigilance was launched in 2005, एक नेशनल लेवल का प्रोग्राम लॉन्च किया गया, ठीक है, 2005 में, and was renamed the pharmacovigilance programme of India, PVPI, full form याद कर लेंगे 1 मार्क्स के लिए, इन 2010। और बाद में 2010 में उसको क्या नाम दे दिया गया, PVPI। The central drug standard committee, sorry, the central drug standard control organisation CDSCO initiated the, initiated a nation wide pharmacovigilance program under the Ministry of Health and Family Welfare in 2010 with AIIMS as National Coordinating Center. National Coordinating Center, AIIMS को क्या बनाया गया, National Coordinating Center। पूरा, अ, इंडिया से सारा कुछ यहाँ पे कोऑर्डिनेट किया जाएगा for monitoring of ADR. 1 marks question again, ये इसीलिए पढ़ा रहा हूँ, 1 मार्क्स क्वेश्चन यानी कि संभावना बहुत है। सीडीएससीओ फुल फॉर्म पूछा जा सकता है, ठीक है। पीवीपीआई 2010 में बना। आगे आते हैं, the programme transfer to IPC. IPC, IPC full form बताओ फटाफट, फटाफट कमेंट में लिखो आईपीसी का फुल फॉर्म क्या होता है, ठीक है। The programme transfer to IPC, अब ये जो प्रोग्राम यहाँ पे स्टार्ट हुआ तो आईपीसी को ट्रांसफर कर दिया गया एज एनसीसी, ठीक है, in April 2011 by notification issued by the ministry of health family welfare government of India, ठीक है ना। फाइनली फिर इस प्रोग्राम को आईपीसी को ट्रांसफर कर दिया गया। IPC PVPI, IPC PVPI become the NCC for materiovigilance, ठीक है ना। अब ये क्या हो गया, मेट्रो विजिलेंस पे भी आ गई बात, become the NCC national coordinating centre हो गया किसके लिए, मेटेरियो विजिलेंस। मेटेरियो विजिलेंस क्या होता है, monitoring the safety and ensuring quality of medical devices. दवाइयों की बात तो चली रही थी, साथ साथ में मेडिकल डिवाइस जो हम लोग कान में इस्तेमाल करते हैं, बॉडी के अंदर हमारे इस्तेमाल होता है, हार्ट में स्टेंट पड़ता है, उनका भी तो हमें सेफ्टी देखनी है इन द कंट्री, ठीक है।
तो कह रहा है यहाँ पर IPC PVPI become the NCC for materiovigilance programme of India from July 2015। तो ये एमवीपीआई 2015 में आ गया अपने पास। IPC NCC PVI, IPC NCC PVPI become a WHO collaborating center for pharmacovigilance in public health programs and regulatory service from July 2017। फिर फाइनली इसका WHO से कोलैबोरेशन हो रहा है यहाँ पर, ठीक है। The PVPI works to safeguard the health of the Indian population, obviously बात है, ठीक है। फार्मा, pharmacovigilance जो अपनी इंडिया की है वो क्या काम करेगी, इंडियन पॉपुलेशन के लिए काम करेगी, उनको उनकी हेल्थ को सुरक्षित रखने के लिए इंश्योर करेगी कि हाँ तुम दवाइयां खाओ कोई दिक्कत नहीं है। That the benefit of medicine outweigh the risk associated with their use. तो उसका काम ही यही है कि जो मेडिसिन तुम खा रहे हो उसके बेनिफिट ज्यादा है और रिस्क कम है। इसके ऊपर एक तरह से मॉनिटरिंग करना, नजर रखना। The culture of reporting of ADR has achieved remarkable success. अब धीरे धीरे इंडिया में भी, आ, जो एडवर्स ड्रग रिएक्शन को रिपोर्ट करना एक कल्चर बन गया और बहुत अच्छा रिस्पॉन्स आया। With 250 PVPI established adverse drug monitoring center all over the India and provision of training to healthcare professional. 250 PVPI establish हो गए सेंटर्स, ठीक है। Adverse drug reactions are reported from all over the country to NCC PVPI. वहां से रिपोर्ट होने लगे थे सबके कि ये रिएक्शन, ये दवाई खराब है, ये दवाई रिएक्ट कर रही है, इस दवाई का ऐसा असर आ रहा है। It work in collaboration with global ADR monitoring centre, ठीक है, डब्ल्यू एच ओ यूएमसी है ना, डब्ल्यू एच ओ उप्साला में जो है अपना स्वीडन में, ठीक है, to contribute in the global ADR data, यानी कि इंडिया का कोलैबोरेशन हो गया डब्ल्यू एच ओ से, फिर वो उसके साथ मिल करके अब वर्ल्ड लेवल पर डाटा को कलेक्ट किया जा रहा है। NCC PVPI monitors the ADR among Indian population, जो एनसीसी पीवीपीआई, पीवीपीआई है वो इंडियन पॉपुलेशन के अंदर एडवर्स ड्रग रिएक्शन को चेक कर रही है and help the regulatory authority of India CDSCO in taking decision for safe use of medicine. और सीडी, सीडीएससीओ को हेल्प कर रही है कि क्या आपको स्टेप लेने हैं दवाइयों के सेफ यूज को लेकर के, ठीक है। तो कहानी है इसके अंदर स्टेप बाय स्टेप, एक तरह से हम कह सकते हैं हिस्ट्री है यहाँ पर इंडिया के अंदर pharmacovigilance of, sorry pharmacovigilance in India, ठीक है। तो ओवरव्यू के अंदर नॉर्मल हिस्ट्री हो गई, इंडिया के अंदर हिस्ट्री हो गई। अब हम बात करते हैं, ओके, पहले ये भी देख लें goals of pharmacovigilance programme in India, ठीक है। pharmacovigilance प्रोग्राम ऑफ इंडिया के अंदर क्या गोल है, इसके शॉर्ट टर्म गोल की बात करें, develop and implement pharmacovigilance system in India. India के अंदर एक प्रॉपर सिस्टम डेवलप करना है हमें pharmacovigilance का। इनकरेज हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स, जो हेल्थ केयर प्रोफेशनल है उनको इनकरेज करना है, प्रोत्साहन देना है in reporting of adverse reaction to drug, ताकि वो लोग क्या करें, रिपोर्ट करें जहां जहां उनको लगता है कि हाँ ये दवाई रिएक्ट कर गई है, ये दवाई सूट नहीं करी है, तो आप रिपोर्ट करिए उस चीज को, ठीक है, चाहे वैक्सीन हो या मेडिकल डिवाइस ही क्यों ना हो कोई, ठीक है। आपने कोई, आ, कान में लगाया, कोई बॉडी के अंदर कोई डिवाइस सेट किया है और वो रिएक्ट कर रहा है, सही नहीं हो तो उसको भी रिपोर्ट करना है। Collection of adverse reaction report, ये हो गया इसका short term goal. Long term goal क्या है, expand the PVPI to all hospital across India.
ठीक है ना। हम चाहते हैं कि सभी हॉस्पिटल्स में पीवीपीआई स्टेब्लिश हो जाए। To develop and implement e reporting system, e reporting system बहुत अच्छे से डेवलप हो। To make ADR reporting mandatory for health care professional, health care professional के लिए मैंडेटरी हो जाए, क्योंकि भाई जाहिर सी बात है वो रोज ही इतने जब जो डॉक्टर रोजाना 100-200 पेशेंट को देख रहा है तो कुछ ना कुछ ऐसे पेशेंट्स आते हैं जिनको दवाइयां रिएक्ट करती हैं, तो उनके लिए मैंडेटरी कर दिया जाए कि कोई भी ऐसे कंडीशन आती है तो आप उसको रिपोर्ट करेंगे। क्लियर है बातें? तो ये short term long term goal आ जाएंगे। तो देखो ये पूरा ओवरव्यू ना पूरा एक साथ नहीं आएगा, ओवरव्यू में मैं बताऊंगा क्वेश्चंस का क्या क्राइटेरिया रहेगा, या तो वो इंडिया को लेके पूछ लेगा या हिस्ट्री को लेके पूछ लेगा, ठीक है। जनरल ओवरव्यू आएगा तो सीधा फिर 5 नंबर में आएगा, उस पर हम बात करेंगे। अगर जनरल क्वेश्चन आ गया तो उसमें लिखेंगे क्या, ठीक है, बताऊंगा उसके बारे में। अब आते हैं development of pharmacovigilance in India. ये जो यहाँ पे डेट दे रखी है ये थोड़ी सी इंपॉर्टेंट है 1 मार्क्स के लिए, ठीक है, फॉर 1 मार्क्स क्वेश्चन। जैसे कि थैलिडोमाइड ट्रेजेडी हो गई, सल्फाना, सल्फानामाइड एलेक्सिर टॉक्सिसिटी हो गई, then W H O international drug monitoring programme, India propose ADR monitoring system, India join W H O, ठीक है, national pharmacovigilance programme launched in India कब हुआ और 210 में ऑफ इंडिया इनिशिएटेड। तो ये कुछ डेट है यहाँ पर, जैसे ये काफी कॉमन डेट है, ठीक है, सल्फानिलमाइड, ये डेट तुम लोगों को क्या करनी है, याद रखनी है, 1 मार्क्स क्वेश्चन के लिए इंपॉर्टेंट है। नाउ तीसरा पॉइंट जो हम ओवरव्यू में देखने वाले हैं वो क्या है, process of pharmacovigilance. Process of pharmacovigilance कि आखिरकार किस तरीके से रिपोर्टिंग होती है, किस तरह से, और फिर उस रिपोर्टिंग का होता क्या है, किस तरह जब कोई एडवर्स रिएक्शन हो गया है तो क्या होता है। तो आओ देखें तो क्या होगा यहां पर। Patient reports single adverse event caused by any drug और एनी फॉर्म। पेशेंट रिपोर्ट करेगा, चाहे एक ही एडवर्स इवेंट क्यों ना हो उसको वो रिपोर्ट कर देगा, ठीक है, चाहे वो ड्रग में हो या किसी भी रूप में हो, एडवर्स इवेंट ही क्यों ना हो। फेसबुक है, ट्विटर है, सोशल मीडिया है, फार्मा कंपनी हेल्पलाइन नंबर है, हेल्थ अथॉरिटीज प्रोग्राम है, कुछ भी है, कहीं से भी जो भी है वो रिपोर्ट करेगा उसको, ठीक है। नाउ अब ही हिमसेल्फ यानी पेशेंट एज अबव, जैसे यहां कहा गया है, या if patient report to their pharmacist, या वो पेशेंट अगर या तो ऊपर किसी तरीके से मेंशन करे वो, अदरवाइज या वो अपने किसी फार्मासिस्ट, डॉक्टर या हेल्थ केयर प्रोफेशनल को बताता है कि ऐसी दिक्कत हो गई है, then they report. इस केस में फार्मासिस्ट या डॉक्टर्स रिपोर्ट करते हैं to manufacturer of the drug और हेल्थ अथॉरिटीज डायरेक्टली। रिपोर्ट हो गई, पहुंच गई वहां पे बात, ठीक है। मैन्युफैक्चरर pharmacovigilance टीम, जो मैन्युफैक्चरर जो दवाइयां बना रही हैं उनकी खुद की एक pharmacovigilance टीम होती है। लुक इनटू ट्राइजिंग it, triaging मतलब एक तरह से उसको पूरी जांच पड़ताल करेगी।
कि क्या ये वैलिड है कि जो रिएक्शन बता रहा है वो सही है कि इनवैलिड है, सीरियस है कि नॉन सीरियस है, चेक कर रही है उसको वो, ठीक है। रिलेटेड नॉट रिलेटेड, जो ड्रग्स है उससे वो चीज रिलेटेड है या नहीं है, एक्सपेक्टेड अनएक्सपेक्टेड, मतलब उनको पूरा पता होता है ना कि हाँ ये दवाइयाँ हैं, उनके पास पूरी लिस्ट होती है क्या क्या दिक्कतें आ सकती हैं। And enter this in their own database, फिर वो उसको अपने डाटाबेस में एंटर कर लेती है। कंट्रोल्ड ऑनलाइन एनवायरनमेंट सॉफ्टवेयर, एक सॉफ्टवेयर होता है उसके अंदर अपना क्या करेगी, इसको वो फीड कर देगी। Now manufacture reports to health authorities, health authorities do their regulatory part and, ठीक है, okay. Manufacturer reports to health authority, manufacturer जो होते हैं हेल्थ अथॉरिटीज को रिपोर्ट कर देंगे कि भाई ऐसी चीज थी। Health authorities do their regulatory part, फिर वो अपना जो रेगुलेटरी पार्ट होता है उसको वो पूरा करेगी, क्या करना है क्या नहीं करना। In addition per timeline to look into other similar और नॉन सिमिलर एडवर्स इवेंट, इसी बीच में इसी समय कुछ और अगर इससे मिलते जुलते एडवर्स इवेंट आ रहे हैं तो उसको भी देखेगा ड्रग को लेकर के। To intimate manufacturer to change safety profile, जो अथॉरिटीज हैं सेम टाइमलाइन पर जो और भी मिलती जुलती एडवर्स इवेंट्स आ रही हैं उसको लेकर के मैन्युफैक्चरर को बताएगा और बोलेगा change safety profile of drug, drug की सेफ्टी प्रोफाइल को चेंज करो, and to inform in return to user and health care professional, और बदले में जो यूजर है जो उसको इस्तेमाल कर रहा है दवाई को, जिसने रिपोर्ट किया है या जो हेल्थ केयर प्रोफेशनल है, उस उनको क्या करेगा, इन्फॉर्म किया जाएगा about this new adverse event, इस दवाई को लेकर जो नई घटना घटी है इसको लेकर के फिर वापस से उनको बताया जाएगा कि हाँ ऐसा है कि नहीं है, ठीक है। ऑन their drug box, ठीक है, ड्रग बॉक्स लेबल जो उसके ऊपर लेबल लगता है ड्रग के ऊपर, या वार्निंग सेक्शन उसके ऊपर एक वार्निंग लगा दी जाएगी। पैकेज इंसर्ट जो उसके अंदर एक फर्रा सा डाल दिया जाता है दवाइयों के अंदर कि उसका सारी चीज मेंशन रहती है कि हाँ ये सब दिक्कतें हो सकती हैं, ऐसा ऐसा होगा, ऐसे नहीं लेना वगैरह वगैरह जो भी है। Any form of communication as planned and decided, किसी भी टाइप का कम्युनिकेशन से फिर क्या किया जाएगा, वापस से यूजर और हेल्थ केयर प्रोफेशनल को वो चीजें बता दी जाएँगी। यहां तक बात समझ में आई। नाउ साइमल्टेनियसली, ये जो घटना घटी है साइमल्टेनियसली उसी टाइम पर manufacture prepare different regulatory document, जो मैन्युफैक्चरर है वो दूसरे डॉक्यूमेंट भी तैयार करेगा by combining all such single report from all parts of world, जहां जहां से ये रिपोर्ट्स आ रही हैं, ठीक है, उनको डॉक्यूमेंट को कंबाइन करेगा, ठीक है। Such as P B R E R, periodic benefit risk evaluation report, ठीक है, A S R annual safety report etcetera, है ना, सबको कंबाइन करेगा वो। ये एनुअल सेफ्टी रिपोर्ट आ गई दव-, दवाई को लेकर के। दिस आर एग्रीगेट रिपोर्ट्स, ये एग्रीगेट मतलब मिला करके एक बड़ी रिपोर्ट तैयार होती है, which are giving information in single document, फिर उन सबको मिला करके एक सिंगल डॉक्यूमेंट तैयार कर दिया जाएगा about all the adverse event that happen during the use of drug. Drug को लेकर के जितनी भी घटनाएं घटी उनको एक सिंगल डॉक्यूमेंट में तैयार किया जाएगा, ठीक है।
Also the manufacturer does signal detection from all this pooled adverse report. Signal मतलब होता है जहां जहां से इंफॉर्मेशन आ रही है उन सब इंफॉर्मेशन को डिटेक्ट करेगा। Uh, from all this pooled adverse report from all over the world to find any potential risk the drug can be causing. और देखिएगा कोई कोई बहुत ज्यादा पोटेंशियल है, ऐसा नहीं कोई ज्यादा ही कुछ खतरनाक, uh, रिस्क तो नहीं है दवाई को लेकर के, कर लिया उसने सारा काम ये। फिर एनी रिस्क और event that are thought to be caused by drug, अगर देखा जा रहा है कि हाँ कोई रिस्क है, are then put on labelling, फिर उसको लेबल, जो दवाई के ऊपर लेबल होता है उसको लेबल किया जाएगा, that drug and communicate to the public and health care professional, label लगा दिया जाएगा और उसको फिर पब्लिक और हेल्थ केयर प्रोफेशनल के साथ कम्युनिकेट किया जाएगा कि हाँ ऐसी चीजें हैं। If the adverse events are serious enough they are put in type of box warning, बहुत ज्यादा सीरियस है तो एक बॉक्स बना के उस पर वार्निंग लिखा जाता है, and communicate to the physician and health care professional via communication letters, ठीक है, as explained above. Explained above मतलब यहाँ पे जो हमने बात की थी किस किस तरीके से है, तो इस तरीके से कम्युनिकेशन लेटर वगैरह इस तरीके से वो उनसे वापस से मतलब क्या करेगा, कम्युनिकेट हो जाएगा। यानी कि दवा आई, उसको चेक हो गया, चेक होने के बाद जो दिक्कत थी, दिक्कत को देखा कि हाँ है, उसके बाद लेबलिंग लग गई और फिर वापस से हेल्थ केयर प्रोफेशनल से कैसे कंपनी खुद ना बात करती है, जो उनके मार्केटिंग रिप्रेजेंटेटिव वगैरह होते हैं वो जाते हैं, मिलते हैं और फिर इस तरीके से सारी बातें बताते हैं। तो ये एक पूरी प्रोसेस होती है pharmacovigilance की, रिपोर्टिंग से लेकर के फाइनल वापस चीजों को एक्सप्लेन करने तक, ठीक है। अब इसी में अगर हम देखें मोटे तौर पे, यानी कि जो मैंने अभी तुमको बात बताई वो तो था किसी एक पेशेंट की, तो देखो यहां पर safety call centre, clinical trial जो होते हैं, स्पॉन्टेनियस रिपोर्ट्स या लिटरेचर, जो लिटरेचर वगैरह जो होती है हमारी बुक्स वगैरह होती है, कहीं से भी क्या हो सकता है, आ, हमारे पास वो आ सकता है, आ, एडीआर आ सकता है, ठीक है। केस को लिया जाएगा, इंटेक किया जाएगा, केस को प्रोसेस किया जाएगा। प्रोसेसिंग में बहुत सारी चीजें होती हैं, triage, data entry, query process, quality control, case closure, ठीक है। फिर केस की रिपोर्टिंग होती है, डाटा एग्रीगेट, पूरा डाटा सब जगह से मिलाकर इकट्ठा किया जाता है, पीरियोडिक रिपोर्ट का कंपाइलेशन होता है, सिग्नल एनालिसिस होती है, and finally benefit risk assessment और मिटिगेशन, और कैसे उसको हम लोग ठीक कर सकते हैं। तो ये एक फ्लो चार्ट बना सकते हो अगर दो नंबर में आता है क्वेश्चन ये ओवरव्यू या प्रोसेस को लेकर के, कि ओवरव्यू है तो ओवरव्यू में हमें नहीं पता वो क्या पूछेगा अभी, ठीक है। प्लस इसके तीन फेज दिखा सकते हो, यहां पे बहुत ज्यादा डिटेल में नहीं जाना है। फर्स्ट फेज में क्या होगा, information about the adverse event collected, adverse event को लेकर के जितनी भी इंफॉर्मेशन है वो कलेक्ट की जाएगी from different sources. Below are the types of sources, नीचे टाइप्स ऑफ सोर्स दे रखे, कहां कहां से, spontaneous, voluntary report, clinical trials जो मैंने यहाँ पर साइड में दे रखी थी, ठीक है, licence partner report, literature report, legal report. Then second क्या होगा, once we collect adverse event, जब सारी एडवर्स इवेंट कलेक्ट हो गई हैं, ड्रग सेफ्टी टीम जो होती है एसेस करेगी इंफॉर्मेशन को इन मल्टीपल स्टेप, कई सारे स्टेप्स में वो उस इंफॉर्मेशन को एसेस करती है, उसकी जांच पड़ताल करती है, ठीक है।
तो ये सारे उसके तरीके हैं। केस वैलिडिटी असेसमेंट, जो केस आया है उसको असेस करेगी वैलिड है कि नहीं है, database entry, event selection and coding with MedDRA, product coding होगी, लेबलिंग असेसमेंट। इसमें बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जाना क्योंकि अगर इसके एक एक पॉइंट को डिटेल में चले गए तो ये अपने आप में बहुत बड़ा टॉपिक हो जाएगा। सिर्फ एक ओवरव्यू दिया है मैंने यहाँ पर, ठीक है ना। फिर तीसरा क्या है, once the information assess team understand why this events happened. जब एक बार असेसमेंट हो गया, टीम को समझ में आ गया कि ये घटना क्यों घटी है, will take necessary step to prevent further, और फिर वो एक नेसेसरी स्टेप लेती है, वही लेबल वगैरह लगाएगी, वार्निंग देगी वगैरह वगैरह, ठीक है। तो इसके अंदर पीरियोडिक रिपोर्ट कंपाइलेशन होता है, सिग्नल एनालिसिस हो गया, रिस्क बेनिफिट असेसमेंट होता है, कितना रिस्क है कितना बेनिफिट है। इस टाइप से हमारे पास ये पूरी प्रोसेस। तो चाहो तो इस तरह से बता दो, इसमें सब एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है, या ये जो मैंने ऊपर पूरा छह पॉइंट दिए हैं इसको तुम छह पॉइंट को बता सकते हो कि पहले रिपोर्ट हुआ, फिर ये हुआ, फिर ये हुआ, फिर ये हुआ। क्लियर है बातें? तो देखो बेटा ओवरव्यू वाला क्वेश्चन था, ओवरव्यू में क्या पूछेगा हमें भी नहीं पता, क्योंकि ओवरव्यू लिख के छोड़ दिया, ओवरव्यू के अंदर बहुत सारी बातें आ जाती हैं, तो हमने सारी बातें थोड़ी थोड़ी यहां पर कवर कर ली जिससे कोई चीज छूटे नहीं। क्लियर है? और ये अपना चैप्टर खत्म हो जाता है, ठीक है। बहुत बड़ा चैप्टर नहीं था, छोटा ही चैप्टर था। तो करना क्या है, पढ़ना है और रिवाइज करना है। रिवीजन करने के साथ साथ जो मेन मेन टर्म्स आ रहे हैं बेटा, इसके अंदर जो नए नए टर्म्स आए हैं उसको अच्छे से दिमाग में सेट करना है, ठीक है। केवल और केवल रिवीजन ही है जो तुमको सफलता की तरफ लेके जाएगा। उस सफलता में मैं थोड़ी सी हेल्प कर रहा हूं, प्लस मेरा ये ऐप तुम्हारी हेल्प कर सकता है। बाकी नोट्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल ही जाता है, ये मेरा नंबर है, किसी को प्रॉब्लम आती है मुझे कॉल करें और पढ़ते रहें, रिवाइज करते रहें। All the best.